नमस्कार, प्रणाम। अभी हम मौजूद हैं सुपौल जिला के छातापुर प्रखंड अंतर्गत। मैं बता दूं कि सोशल मीडिया पे काफी एक कंटेंट वायरल चल रहा है, एक वीडियो वायरल चल रहा है और बताया जा रहा है कि अ, अमेरिका से जो है बच्चा आया है, अ, यूक्रेन का बच्चा है, कहीं ना कहीं गोरा दिखने में लग रहा है, वाइट वाइट सा है, देख सकते हैं। तो बताया जा रहा है कि यह जो है विदेश का बच्चा है, लेकिन आज जो है कहीं ना कहीं इस बच्चे के बारे में इसकी सारी जानकारी हम देने का प्रयास करेंगे कि यह बच्चा कहाँ का है, क्या है, नहीं है, और यह जो वाइट वाइट सा चेहरा है क्यों होता है ये, ये सब। तो सारा जानकारी हम देने का प्रयास करेंगे और बने रहिए इस वीडियो में और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। और बगल में जो है इनकी माँ है, इनसे भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बच्चा से बात कर लेते हैं। बाबू क्या नाम है?
सोनिया।
सोनिया। पढ़ती हो?
हाँ।
कौन सी क्लास में पढ़ती हो?
मस्जिद।
मस्जिद में जाके पढ़ती हो?
हाँ।
अच्छा, सरकारी स्कूल वगैरह में नहीं पढ़ती हो?
ना।
नहीं पढ़ती है सरकारी स्कूल में। अच्छा बाबू, तुम कौन सा क्लास में पढ़ते हो?
क्लास में नहीं पढ़ै छै मस्जिद में।
ओ, मस्जिद में पढ़ते हो। आ, क्या नाम है तुम्हारा?
सुबेल।
आ, ये देख छोटा सा है इधर नटखट, ये अभी कहीं नहीं पढ़ता होगा, बिल्कुल जो है ना ये मस्ती में रहता है और खेल रहा है, पूरा मस्ती में खेलते रहता है। और एक और बच्चा है जो कि अभी यहाँ नहीं है, जो कि ये लोग चार भाई बहन हैं, उसमें एक जो है जिस प्रकार से हम लोग हैं उसी प्रकार से देखने में है, मतलब यह तीन बच्चा एक अलग टाइप हुआ, एक अलग टाइप का, उसका भी हम। अच्छा यह बताइए, आप इसकी मम्मी हैं?
हाँ, मम्मी छियै।
ओ, मम्मी हैं। अच्छा, ये लोग जो है इस प्रकार से दिखता है या बचपन से ही है?
बचपने से एहने छै।
आ, ये लोग म-, मस्जिद में जाने के लिए आ, स्कूल क्यों नहीं भेजते हैं?
हाँ, मस्जिदमे छओ बजे साँझके जाइ छै। नहि जाइ छै।
आ, धूप के वजह से। ओ दिख
देखै छै धूपमे झलफला जाइ छै।
ओ, धूप में सही से नहीं दिखाई देता है, मतलब रात में भेजते हैं मस्जिद में ये लोग को, दिन में नहीं जाता है, दिन में घर पे ही रहता है।
हाँ, सही से हाँ, रातिमे मस्जिद जाइ छै। हाँ, दिनमे घरे पर रहै छै।
इलाज वगैरह नहीं करवाए कहीं?
नहि, नहि करेलियै।
और स्थिति सही नहीं है, गरीब आदमी इसलिए
हाँ, गरीब आदमी छियै।
सोच सकते हैं। देखिए सबसे पहली बात है, आज हम इसका हम खुलासा करना चाहेंगे। यह बच्चा जो है, यह बच्चा न यूक्रेन का है, न यह रूस का है, न यह जापान का है और न किसी विदेश का है। यह बच्चा भारत का ही और उसमें भी बिहार के रहने वाला बच्चा है। यह छोटा सा बच्चा देख सकते हैं किस प्रकार से खेलता है। यह बिहारी बच्चा है और बिहारी अंदाज में खेलते रहता है। देखिए सबसे पहली बात है कि यह बच्चा जो है बिहार के ही सुपौल डिस्ट्रिक्ट के, उसमें भी छातापुर प्रखंड के रहने वाले बच्चा है। सर मैं बता दूं कि यह जो है जन्मजात है, लेकिन यह जो है सही हो सकता है। यह एक छोटी सी बीमारी है और इनका जब इलाज हो सही तरीका से, अच्छे डॉक्टर के पास इलाज हो, अच्छा जगह इलाज हो, तो सर यह सही हो सकता है। लेकिन कहीं ना कहीं इसकी आर्थिक स्थिति बहुत कमजोर है। इसका घर हम दिखाना चाहेंगे, इसका घर देखिए, इसका घर देखिए, इसी छोटा सा घर में ये लोग चार पांच बच्चे और आ, इसकी जो है माँ रहती है और इनके पिता जो है बाहर रहते हैं और देख सकते हैं इसी घर में रहते हैं। कहीं ना कहीं इसकी आर्थिक स्थिति कमजोर होने की वजह से ये लोग जो है न सही से पढ़ पा रहे हैं, न इसकी इलाज हो पा रही है, सही से मेंटेनेंस नहीं हो पा रहा। हम अनुरोध करेंगे यहाँ के जिला प्रशासन से कि कहीं ना कहीं सबसे पहले इसको सरकारी अस्पताल हो या अपने माध्यम से हो, जिस माध्यम से हो, कहीं ना कहीं इसका इलाज करवाया जाए ताकि यह सही हो पाए। इसलिए कि जब यह सही हो जाएगा तो यह देख पाएगा और कहीं ना कहीं अच्छा से जो है शिक्षा ग्रहण कर पाएगा। जब तक शिक्षित नहीं होगा बच्चा तो बच्चा देश का भविष्य क्या बचा पाएगा। ये बच्चा इस देश का भविष्य है और कहीं ना कहीं इस भविष्य को बचाने के लिए सामाजिक नेता हो, सामाजिक प्रतिनिधि हो या समाज के किसी भी प्रकार के प्रशासनिक अधिकारी हो, कहीं ना कहीं इनको जो है सहायता करे और सहायता की बहुत जरूरत है। और ये जो बच्चा है कहीं ना कहीं बाहर का नहीं है भैया, यहीं का है। और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता चल सके और कहीं ना कहीं ये बच्चा सबको सहयोग करने की जरूरत है। इसी प्रकार से देखते रहिए Tabar Tor News। जय हिंद, जय श्री राम।